अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है Adeel Ahmad और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि geographic coordinate system और projected coordinate system के अंदर क्या फ़र्क होता है और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है और ये हमारे डेटा के साथ किस तरह से प्ले कर सकती है और डेटा के ऊपर किस तरह से अफेक्ट कर सकती है। इसके लिए मैंने एक थ्योरेटिकल लेक्चर प्रिपेयर किया है, आ, वो हम लोग डिस्कस करते हैं। Geographic coordinate system versus projected coordinate system. एक geographic coordinate system बुनियादी तौर पे एक ऐसा फ्रेम ऑफ रेफरेंस होता है जो कि एक थ्री डी सरफेस के ऊपर या एक ग्लोब के ऊपर लोकेशंस को शो करता है। चूँकि ये ग्लोब के ऊपर शो करता है, इसीलिए इसके जो यूनिट्स हैं वो आमतौर पे डिग्रीज़ के अंदर होते हैं, जो कि एंगुलर यूनिट है। इसके बरक्स जो एक projected coordinate system होता है वो एक फ्लैट पीस ऑफ पेपर के ऊपर इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। यहाँ पर एक बात नोट करने की है कि आपके जितने भी projected coordinate systems होते हैं उनकी जो बुनियाद होती है, उसकी जो बेस होती है, वो एक geographic coordinate system ही होती है, क्योंकि बेसिकली आपने अपने जो फ्लैट पीस ऑफ पेपर के ऊपर आप जो भी अपने मैप्स को लेके आते हैं तो बुनियादी तौर पे एक ग्लोब से ही प्रोजेक्ट करके लेके आते हैं। जब आप इसको कन्वर्ट करते हैं तो उसके अंदर बहुत सारे मैथमेटिकल ऑपरेशन जो हैं या projection जो हैं और बाकी पैरामीटर जो हैं वो इस्तेमाल होते हैं। Projected coordinate system जो है वो आमतौर पे उसके जो यूनिट्स होते हैं वो लीनियर होते हैं और सबसे आम तौर पे जो इसकी यूनिट्स इस्तेमाल की जाते हैं वो मीटर्स होते हैं। Geographic coordinate system के अंदर जो सबसे commonly used geographic coordinate system है उसका नाम है wgs84, जिसको वर्ल्ड जियोडेटिक 1984 कहा जाता है, जबकि PCS सबसे commonly used projected coordinate system है उसको utm कहा जाता है, universal transverse mercator, जो कि दुनिया के मुख्तलिफ लोकेशंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Geographic coordinate system जो है वो बेसिकली बताता है कि आपकी अर्थ की सरफेस के ऊपर एक चीज़ कहाँ पे लोकेट कर रही है, जबकि projected coordinate system जो है वो आपको फ्लैट मैप के ऊपर उसके कोऑर्डिनेट्स के बारे में बताता है। Similarly, a GCS defines where the data is located on the Earth's surface. A PCS tells the data how to draw on flat surface. क्योंकि हमारी जो ग्लोब है वो बुनियादी तौर पे spherical है, not perfectly spherical but जब अगर हम उसको अप्रोक्सीमेट करें तो वो एक spherical शेप देती है। तो जो PCS है, projected coordinate system है, वो हमें बताता है कि हमने अपनी लोकेशंस को किस तरह से ड्रॉ करना है एक फ्लैट पीस ऑफ पेपर के ऊपर या एक स्क्रीन के ऊपर। और GCS जो है, चूँकि वो एक spherical सिस्टम है, इसलिए वो आमतौर पे ग्लोब जो है उसके ऊपर इस्तेमाल होता है। और चूँकि ग्लोब एक ऐसी चीज़ है जो कि इतनी कन्वीनियंट नहीं है जिसको आप लेके जो है मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर जो है ट्रैवल कर सकें, तो आपके पास आमतौर पर एक पेपर मैप होता है और पेपर मैप एक फ्लैट सरफेस के ऊपर होता है, इसलिए आपको PCS की ज़रूरत पड़ती है। Geographic coordinate system जो है बेसिकली वो एक मॉडल ऑफ द अर्थ जो है, spherical model of the earth जो है उसको इस्तेमाल करता है। और उसमें जो मुख्तलिफ़ किस्म के पैरामीटर इस्तेमाल होते हैं उनमें आपका एक प्राइम मेरिडियन है जिसको आप flat piece of piece of paper के ऊपर अगर आप उसको कहें तो आप उसको लॉन्गिट्यूड्स कहते हैं। और इसी तरह से आपके पैरेलल्स हैं जिसको लाइंस ऑफ लैटिट्यूड्स भी कहा जाता है और जिसकी जो सेंटर लाइन है जिसको आप इक्वेटर कहते हैं। और इस पूरे सिस्टम को जो है वो ग्रेटिकुलर नेटवर्क या graticule भी कहा जाता है। On the contrast to this, ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आपके पास एक ग्लोबल सरफेस हो और उस ग्लोबल सरफेस को आप प्रोजेक्ट करें एक फ्लैट पीस ऑफ पेपर के ऊपर और आप उसके अंदर कोई डिफॉर्मेशन ना हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। याद रखिए कि आपके जितने भी projected coordinate systems हैं आपको उसमें कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है चार में से एक या एक से ज़्यादा चीज़ों के ऊपर। फॉर एग्जांपल, आप या तो शेप को प्रिजर्व कर सकते हैं, आप या डायरेक्शंस को प्रिजर्व कर सकते हैं, या आप एरिया को प्रिजर्व कर सकते हैं, या आप स्केल को प्रिजर्व कर सकते हैं। ये चार किस्म की चीज़ें हैं जिनमें से आपको किसी न किसी एक के ऊपर कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है जब आप projected coordinate system को इस्तेमाल करते हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे अगर आपके पास एक ऑरेंज हो, उस ऑरेंज को जो है आप चाहते हैं कि उसकी जो उसका जो छिलका है वो बिल्कुल फ्लैट आप उसको करें, तो ज़ाहिर बात है आप उसको जहाँ से फ्लैट करना शुरू करेंगे, उसको जहाँ से काटना शुरू करेंगे, तो मुख्तलिफ तरीक़ों से अगर आप उसको काटेंगे, जिस तरह से आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, तो आपके पास मुख्तलिफ किस्म की शेप्स आएंगी। यहाँ पर बात आती है map projections की। Map projections जो हैं उसमें सबसे कॉमनली यूज्ड जो map projections हैं वो तीन हैं, जिसमें एक आपकी एजीमुथल है, एक आपकी कॉनिकल है और एक आपकी सिलेंड्रिकल प्रोजेक्शन है। और ये सारी जो projections हैं ये मुख्तलिफ किस्म के areas के लिए इस्तेमाल होती है। फॉर एग्जांपल सिलेंड्रिकल जो प्रोजेक्शन है वो आमतौर पे आपके इक्वेटोरियल रीजन्स को बहुत कम डिस्टॉर्ट होने देती है अगर आप उसको फ्लैट पीस ऑफ पेपर के ऊपर लेके आएँ। इस तरह से आपने आपने ये चूज़ करना होता है कि आप किस एरिया को projected coordinate system में लेके आना चाह रहे हैं ताकि उसमें जो डिस्टॉर्शन है वो कम से कम हो। जितना बड़ा एरिया आप प्रोजेक्ट करेंगे उतने ज़्यादा डिस्टॉर्शन के चांसेस आते हैं और जितना छोटा एरिया आप प्रोजेक्ट करेंगे उसमें डिस्टॉर्शन के उतने कम चांसेस होंगे। It depends on the area. A projected coordinate system is a GCS that has been flattened using a map projection. अगर आप इसको नटशेल के अंदर कहें तो आपका एक projected coordinate system जो है वो एक ऐसा geographic coordinate system है जिसको आप map projection की मदद से फ्लैट कर देते हैं।
यहाँ पर बात आती है datum की। A datum is one parameter in geographic coordinate system. जो datum है, बेसिकली datum होता है कि आपके पास ये एक set of mathematical equations and different numbers जो है वो होता है, जो कि बताता है कि आप जो आपका GCS है वो किस किस्म की सरफेस के ऊपर इंट्रोड्यूस करवाया गया है। The datum is the part of GCS that determines which model, कौन सा स्फीरोइड जो है वो आपने इस्तेमाल किया है। यहाँ पर एक बात नोट करनी है कि, कि हमारी जो अर्थ की सरफेस है वो बिल्कुल एंगुलर भी नहीं है, spherical भी नहीं है, या आ, बिल्कुल एक परफेक्ट इलिप्सॉइड भी नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी डिफॉर्म्ड शेप है हमारी अर्थ की जिसको जियोइड कहा जाता है। तो जो जियोइड है वो अर्थ की असल में शेप है। तो ज़ाहिर बात है जो जियोइड है वो एक मैथमेटिकली डिफाइंड शेप नहीं है। हमें चूँकि चाहिए एक मैथमेटिकली डिफाइंड शेप ताकि हम लोकेशंस को लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड्स और उसके areas वगैरह मेजर कर सकें और डिस्टेंसेस को मेजर कर सकें। इसीलिए ज़रूरी है कि आप उसको अप्रोक्सीमाइज़ करें, और जब आप उसको अप्रोक्सीमाइज़ करते हैं तो ज़मीन जो है वो हमें इलिप्सॉइड की शक्ल देती है, इसीलिए हम इलिप्सॉइड को इस्तेमाल करते हैं। अब किस किस्म का इलिप्सॉइड आपने इस्तेमाल करना है ये भी डिपेंड करता है कि आप ज़मीन के किस एरिया के ऊपर काम करना चाह रहे हैं। और इस तरह से areas के हवाले से अगर हम देखें तो बहुत सारे डेटम्स मौजूद हैं जो कि कॉन्टिनेंटल वाइज भी हैं, कंट्री वाइज भी हैं, इसके अलावा स्मॉलर एरिया के लिए भी डेटम्स बनाए जाते हैं और ये बेतहाशा हैं। अभी मैं सॉफ्टवेयर में आपको दिखा देता हूँ। A GCS is full definition of how to tie coordinate values to real locations on the earth. Datum जो है वो geographic coordinate system का एक पार्ट है, एक पैरामीटर है। इसके अलावा अगर आप GCS को एज अ फुल देखें तो उसके अंदर और भी बहुत सारे पैरामीटर्स आते हैं, जिसमें आपने ये देखना होता है कि आपने प्राइम meridian जो है किसको चूज किया, जिसको आमतौर पे जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड कहा जाता है, और इसके अलावा एंगुलर यूनिट्स उस पर डिफाइन किए जाते हैं। इसके साथ साथ जो आप, आप स्फीरोइड इस्तेमाल करते हैं उसमें आपको ये भी डिफाइन करना होता है कि सेमी मेजर एक्सिस कौन सा है उस geographic coordinate system का, उसका सेमी माइनर एक्सिस कौन सा है, और उसकी इनवर्स फ्लैटरिंग वैल्यूज जो हैं वो कौन सी हैं। इंशाल्लाह इनके ऊपर semi major axis, semi minor axis और इनवर्स फ्लैटनिंग या फ्लैटनिंग वैल्यूज के ऊपर भी किसी एक लेक्चर के अंदर बात करेंगे। In contrary to that, a projected projection uh, projected coordinate system में जो projection है वो उसका एक पैरामीटर है, जिस तरह से datum geographic coordinate system का एक पैरामीटर है। Projection जो है मैथमेटिकल एल्गोरिदम होता है जो आपको बताते हैं, जिस तरह से मैंने अभी आपको बताया कि किस तरह से जो है आपने उसको फ्लैट पीस ऑफ पेपर के ऊपर लेके आना है अपनी लोकेशंस को एक GCS से। अब PCS is the full definition of how a specific round earth model is projected onto a flat map.
याद रखिए projected coordinate system का एक पैरामीटर है projection, जबकि इसके अलावा आप कौन-कौन सी चीज़ें इसके अंदर आपका एक फुल PCS बनाता है, जिसमें आपका geographic coordinate system है कि कौन सी सरफेस आप उसको प्रोजेक्ट करें, कौन सा यूनिट आपने डिफाइन करा। आमतौर पर मैंने आपको बताया लीनियर यूनिट इस्तेमाल होता है, मीटर, इसके अलावा भी कोई भी लीनियर यूनिट इस्तेमाल हो सकता है, किलोमीटर इस्तेमाल हो सकता है, यार्ड्स इस्तेमाल हो सकता है और बहुत सारे इस्तेमाल हो सकते हैं। इसके अलावा आपने false easting, central meridian, standard parallel वगैरह की वैल्यूज़ भी बतानी होती हैं। ये भी बेसिकली आपके जो सरफेस है, spherical surface है, ये उसी का उन्हीं की जो है वो वैल्यूज़ होती हैं। As its name implies, a PCS is a coordinate system, जबकि एक projected coordinate system जो है, जिस तरह नाम से जाहिर है, ये coordinate system है, जबकि projection जो है वो एक coordinate system नहीं है। इसके अलावा एक प्रोसेस इस्तेमाल होता है जिसको जियोग्राफिक ट्रांसफॉर्मेशंस कहा जाता है, जिसमें से आप एक geographic coordinate system से दूसरे geographic coordinate system में, एक projected coordinate system से दूसरे projected coordinate system में, या एक geographic coordinate system से एक projected coordinate system के अंदर जा सकते हैं, जिसको बाज़ औक़ात डेटा datum ट्रांसफॉर्मेशंस भी कहा जाता है। तो अब हम देखते हैं कि सॉफ्टवेयर के अंदर ये कहाँ पर हमें नज़र आती हैं ये सारी चीज़ें। ये डेटा है जो मैंने ऐड करवाया हुआ है, चित्राल की शेप फाइल है जो कि पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस का एक डिस्ट्रिक्ट है नॉर्थ वेस्टर्न बॉर्डर पे। अब आप यहाँ पे देखिए कि इसके मैं सोर्स में जाता हूँ, इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ और सोर्स में देखता हूँ तो इस इसको इस वक्त geographic coordinate system दिया गया है, यानी कि इसका जो सिस्टम है वो geographic coordinate system है जिसमें ये शेप फाइल बनाई गई है। अगर मैं अपने डेटा फ्रेम का coordinate system देखता हूँ तो आप देखिए वो भी वही है जो कि मेरी शेप फाइल का है, और तो ये इसकी बिल्कुल सही जो है शेप नज़र आ रही है, चूँकि हमारे हमारा coordinate system data frame का और शेप फाइल का सेम है। अगर मैं इसको चेंज करता हूँ, for example Lambert conformal conical projection पे लेके जाता हूँ, तो आप देखें इसकी शेप किस तरह से डिफॉर्म हो रही है। इसी तरह से मैं अगर इसको utm के अंदर लेके जाता हूँ तो आप देखिए हर जोन के अंदर इसकी शेप जो है वो डिफरेंट तरीके से आपको नज़र आएगी। यहाँ पे व्यूअर्स एक और बात याद रखने की ज़रूरत है कि आप जब एरिया कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आपको projected coordinate system में आना पड़ेगा। इसकी वजह यह है कि एंगुलर यूनिट्स के अंदर एरिया मेजर करना बहुत डिफ़िकल्ट होता है। उसकी वजह यह है कि हर लैटिट्यूड के ऊपर जो है आपका एरिया चेंज हो रहा होता है, जिसकी वजह से ज़मीन की जो है कर्वेचर की वजह से। तो इसीलिए आप projected coordinate system में डेटा को प्रोजेक्ट करने के बाद जो है एरिया मेजर कर सकते हैं अपनी शेप फाइल में। तो व्यूअर्स आई होप कि आपको ये वीडियो जो है पसंद आई होगी। इसमें आपके जहन में बहुत सारे क्वेश्चन उभर रहे होंगे, आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में वो क्वेश्चंस मुझे बताइए, और मैं इंशाल्लाह आने वाले वक्त के अंदर कुछ वीडियो सिर्फ आप लोगों के क्वेश्चन आंसर्स को एड्रेस करने के लिए भी बनाऊंगा।
तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आप इसको शेयर कीजिए, इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो व्यूअर्स टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।